नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। तो दोस्तों, राजस्थान PTT एग्जाम 2022 का रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना PTT एग्जाम 2022 का रिजल्ट कहां से और कैसे देख सकते हैं। अगर आपको भी अपना रिजल्ट देखना है तो इस वीडियो के साथ वो आप बने रहे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, PTT एग्जाम 2022 का रिजल्ट देखने के लिए सबसे पहले तो आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है और इनकी ऑफिशियल वेबसाइट का जो यूआरएल है वो है P T E T Raj दो हज़ार बाईस डॉट कॉम। आपको इसी वेबसाइट पे विजिट करना है और इस वेबसाइट का लिंक है आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। जब आप इस वेबसाइट पे विजिट करोगे तो देखिए आपको इस तरह का इंटरफेस है वो देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे रिजल्ट देखने के लिए आपके पास दो तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि यदि आपने टू ईयर के लिए अप्लाई किया है तो इस लिंक पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यदि आपने फोर ईयर के लिए अप्लाई किया है तो आपको इस लिंक पे वो क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ पे किसी एक लिंक पे क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए यहाँ पे आप किसी लिंक पे क्लिक करते हो तो आपके सामने इस तरह से एक नया पेज है वो ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखिए आपके जो रोल नंबर आपको डालना है, फिर प्रोसेस पे क्लिक करना है। यदि आप अपने रोल नंबर भूल गए हैं तो आप अपना जो रिजल्ट है अपने नाम से भी निकाल सकते हैं। देखिए नीचे ये सुविधा आपके लिए वो दी गई है। यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है, अपनी माता का नाम आपको डालना है और यहाँ पे आपको अपनी डीओबी है वो सिलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप प्रोसेस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका रिजल्ट है वो आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर तो मैं आपको किसी कैंडिडेट का रिजल्ट है वो दिखा नहीं सकता क्योंकि मेरे पास किसी कैंडिडेट के रोल नंबर नहीं है। अगर रोल नंबर होते तो मैं आपको रिजल्ट है वो भी यहाँ पे वो दिखा देता, लेकिन रिजल्ट देखने के लिए यही प्रोसेस है, यही तरीका है। इस तरह से आपको अपना रिजल्ट है वो देखना है। अब दोस्तों यहाँ पर काफी सारे जो कैंडिडेट है उनका ये भी सवाल हो सकता है कि देखिए हमारा रिजल्ट तो यहाँ पे आ गया, लेकिन अब हमें ये नहीं पता है कि यहाँ पे कितनी कट ऑफ रहेगी या फिर कितने नंबर वाले कैंडिडेट का नंबर है बीएड के लिए है वो आ जाएगा। अगर इसके बारे में आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा ताकि मैं आपके लिए एक नई वीडियो वो लेकर आ सकूं और जिसके अंदर आपको पूरा तरीका, पूरी प्रोसेस है मैं आपको यहाँ पे समझा सकूं कि कितनी कट ऑफ रहने वाली है और उसके बाद किस तरह से आगे आपको प्रोसेस करनी है, कैसे आपको कॉलेज मिलेगी, किस तरह से यहाँ पे आपको काउंसलिंग में भाग लेना है, किस तरह से फीस आपको जमा करवानी है, वो पूरी प्रोसेस है आगे की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। लेकिन फिलहाल इस वीडियो के अंदर मैं आपको इतनी ही जानकारी वो देने वाला हूं। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। और जो साथी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन है वो भी दबा दीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन है उसे भी ऑन कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे, क्योंकि हमारे चैनल पर शिक्षा जगत से जुड़ी जानकारी हर एक दिन आपको मिलती रहती है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।